Masti ki Pathshala अपनी कार्यशैली और रचनात्मक कार्य से अनूठी पहचान बना चुकी है। पाठशाला ने राष्ट्र के भिन्न भिन्न जागरूकता आयोजन समय समय पर बच्चों के साथ मिलकर किए हैं। एक बार फिर से पाठशाला ने राष्ट्र की माटी से मिट्टी की कार्यशाला का अभियान शुरू किया है, जिसके तहत देश और धर्म का सबसे पावन त्योहार दीपावली, जिस पर घर घर मिट्टी के दिए जलाए जाते हैं, इसमें पाठशाला ने इन परिवारों को संबल देने के लिए रोजगार की व्यवस्था की है, जिसमें मिट्टी के कलश, छोटे दीपक और बड़े दीपक बनाए जा रहे हैं। इस अभियान से निर्धन और जरूरतमंद परिवारों को दीपक भी बांटे जाएंगे। युवा और जरूरतमंद परिवारों को संबल भी मिलेगा। पाठशाला ने शिक्षा के बाद रोजगार में भी बड़ी क्रांति का मानस बनाया है और इसमें सफलता भी मिल रही है। फर्स्ट इंडिया के CEO और मैनेजिंग एडिटर Pawan Arora ने masti ki Pathshala के पोस्टर का विमोचन किया। Pawan Arora ने पाठशाला के इस अभियान की तारीफ की। इस दौरान समिति फाउंडर अनुज श्रीवास्तव, पाठशाला निदेशक मीनाक्षी श्रीवास्तव, मेजर जनरल अनुज माथुर, मधु माथुर, शिरीष माथुर, एमपी सैनी, हिमांशु धीर, करण तंवर, जेपी सिंह मौजूद रहे।
पहल है हमारी masti ki Pathshala, बहुत ही अल्प समय में देश में चर्चा का विषय है। ऐसे बच्चे जो तीन साल पहले अपराध के रास्ते पे थे, नशे के रास्ते पे थे, भीख मांग रहे थे, देश की विसंगतियाँ, कुरीतियाँ, बुराइयाँ उनमें थे, masti ki Pathshala से जुड़ करके वो इतने सभ्य हो गए हैं कि पूरे विश्व को हमारे देश की संस्कृति और एकता का परिचय दे रहे हैं। शिक्षा में एक अद्भुत क्रांति हम लेके आए हैं। हर गली, हर बस्ती, हर मोहल्ले में masti ki Pathshala से जुड़ने के लिए ज़रूरतमंद और निर्धन परिवार से बच्चे बहुत हमारा इंतज़ार करते हैं और निरंतर हमारे से जुड़ करके और वो स्कूलों में जा रहे हैं। आज एक सौ चौहत्तर बच्चे जिनके परिवार में सात पीढ़ियों से कोई शिक्षा के द्वार पे नहीं था, वो आज देश में, समाज में और हमारी पाठशाला का नाम रोशन कर रहे हैं।
और हमारा प्रयास यही रहता है कि हम उनको अच्छे संस्कार दें, हम उनको सिखाएं कि वो एक अच्छा भारतीय कैसे बन सकते हैं, धर्म से, जाति से, हर चीज़ से परे उठ करके। और वो लोग ये ऐसे लोग थे जो कि भिक्षावृत्ति में संलग्न थे और किसी किस्म के गलत, अ, चीज़ों में लगे हुए थे, और इनको हमने उठा करके ऊपर लाए हैं। और हमारा उद्देश्य है कि हम एक भी बच्चा ऐसा ना रहे जो कि अंडर प्रिविलेज्ड है, जो, जिसको कि हम संस्कार और सही शिक्षा न दे सकें और उसको भारत का सही जिम्मेदार नागरिक ना बना सकें।